नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? हाल ही में यूएई और इजराइल के बीच एक डील साइन हुई जिसको नाम दिया गया है अब्राहम एकॉर्ड। इस डील के अकॉर्डिंग यूएई अब इजराइल को रिकॉग्नाइज करेगा और बदले में इजराइल जो है वेस्ट बैंक को एनेक्स करने का जो प्लान है उसे छोड़ देगा। हालांकि देखो, इसको लेके विवाद भी अभी पैदा हो गया है। डील अभी अभी साइन हुई है। इजराइल इस प्रकार से इंटरप्रेट कर रहा है, वेस्ट बैंक को एनेक्स करने का जो प्लान है हम उसे फिलहाल के लिए सस्पेंड कर रहे हैं, जबकि यूएई का यह कहना है इजराइल जो है अपने इस प्लान को एंड कर देगा, मतलब खत्म कर देगा, फ्यूचर में भी वेस्ट बैंक को नहीं हड़पेगा इजराइल। तो थोड़ा सा कंट्रोवर्सी भी जनरेट हो गई है। बट देखो, पॉसिबिलिटी यही है इस कंट्रोवर्सी का डील पर कोई असर नहीं पड़ने वाला है। क्यों? क्योंकि यूएई अब फैसला कर चुका है इजराइल के साथ रिलेशंस को नॉर्मलाइज करने का। ऐसा क्यों? ऐसा देखो इसलिए क्योंकि पैलेस्टीन जो काज है अब वो बैकयार्ड में ढकेल दिया गया है यूएई के द्वारा। अभी इंटरनेशनल मार्केट में ऑयल के दाम काफी कम हैं, जॉब लॉस काफी ज्यादा हुआ है यूएई में। इसके अलावा इकोनॉमिक सिचुएशन भी पहले के अपेक्षाकृत काफी ज्यादा खराब हुई है और यूएई को आज के समय में इजराइल से खतरा नहीं है, दूसरी रीजनल पावर से है, जैसे टर्की, ईरान। देखो, यूएसए ने ये डील मीडिएट करवाई इजराइल और यूएई के बीच। तीनों का तो दुश्मन है वो सेम है, ईरान, इजराइल, यूएई, यूएसए, जिसने डील मीडिएट करवाई, तीनों का दुश्मन सेम है ईरान। तो ये रीजंस हैं जिसकी वजह से यूएई ने फैसला लिया कि अब इजराइल के साथ रिलेशंस नॉर्मलाइज करने का समय आ गया है। तीसरा देश बना यूएई इजराइल को रिकॉग्नाइज करने वाला, किस किस के बाद? इजिप्ट और जॉर्डन के बाद। इवन देखो, यूएसए ने सऊदी अरेबिया को भी बोला कि अब आप भी इजराइल के साथ रिलेशंस को नॉर्मलाइज कर लीजिए। तो सऊदी अरेबिया के एक मिनिस्टर ने स्टेटमेंट दी, हम रिलेशंस तो नॉर्मलाइज कर लें इजराइल के साथ, इजराइल को रिकॉग्नाइज कर लें, लेकिन इसके लिए इजराइल को एक बड़ी कीमत देनी होगी। मतलब सऊदी अरेबिया के मिनिस्टर का यह मानना था, यूएई कम पर मान गया, यूएई को ज्यादा अच्छी कीमत वसूलनी चाहिए थी इजराइल से रिलेशंस को नॉर्मलाइज करने के लिए। तो सऊदी अरेबिया तभी रिलेशंस को नॉर्मलाइज करेगा अगर इजराइल कोई अच्छा ऑफर देता है सऊदी अरेबिया को।
For example two state solution पर इजराइल राजी हो जाता है, दो स्टेट बन जाते हैं, एक इजराइल एक पैलेस्टीन। हालांकि एक्सपर्ट्स के द्वारा कहा जा रहा है ये सऊदी अरेबिया की सिर्फ एक कोशिश है इजराइल पर प्रेशर क्रिएट करने की, और डील अगर होती है तो सऊदी अरेबिया की तरफ से ज़्यादा अच्छी डील साइन करने की, फ्यूचर में ये दो देश भी डील साइन कर सकते हैं। एक तरफ देखो जो अरब कंट्रीज हैं वो इजराइल के नज़दीक जा रहे हैं, और दूसरी तरफ जैसा हमने आर्टिकल में डिस्कस किया था एक नॉन अरब मुस्लिम अलायंस बनता जा रहा है जिसमें ईरान, टर्की, पाकिस्तान, मलेशिया ये देश करीब आते जा रहे हैं। ये जो डील साइन हुई इजराइल की यूएई के साथ, पाकिस्तान ने इस डील का समर्थन नहीं किया। वैसे यूएई से बहुत ज़्यादा पैसा लेता आया है पाकिस्तान एड के तौर पर। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने कहा अगर हम इस डील का समर्थन करते हैं तो फिर हमें कश्मीर के काज को भी छोड़ना पड़ेगा, इसलिए हम इस डील का समर्थन नहीं कर सकते, पैलेस्टीन के लोगों के राइट्स को हम नहीं छोड़ सकते, ऐसा बोला गया पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान के द्वारा। इवन टर्की ने यह बोला कि हम यूएई के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस खत्म कर देंगे, उन्होंने ये डील साइन की है, ऐसी धमकी दी गई टर्की के राष्ट्रपति अर्दगन के द्वारा। ईरान ने भी यही कहा कि यूएई का इजराइल के साथ डील साइन करना ये एक बहुत बड़ी स्ट्रेटेजिक ब्लंडर है। तो ये देश एक साथ आते जा रहे हैं और एक नॉन अरब मुस्लिम अलायंस बनता जा रहा है। देखो इंडिया के इंटरेस्ट की बात करें, पहले हमें क्या करना पड़ता था, बैलेंस इस्टेब्लिश करना पड़ता था। हमारे रिश्ते इजराइल के साथ भी अच्छे थे और समय के अनुसार ये जो देश हैं अरब कंट्रीज, खास करके सऊदी अरेबिया और यूएई, इन्होंने माना कि इंडिया की इंपॉर्टेंस काफ़ी ज़्यादा है इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से, ट्रेड पर्सपेक्टिव से, तो इन्होंने भी इंडिया के साथ अच्छे रिश्ते मेंटेन करना स्टार्ट कर दिया। जैसे पाकिस्तान ने पूरा जोर लगा लिया कि ओआईसी यानी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन की मीटिंग होनी चाहिए स्पेशल कश्मीर के इशू पर, बट सऊदी अरेबिया राजी नहीं हुआ इस इशू पर। सऊदी अरेबिया ने इंडिया को नाराज नहीं किया और धमकी दी थी पाकिस्तान के विदेश मंत्री ने इस इशू पर, अगर ओआईसी की मीटिंग नहीं ऑर्गेनाइज होती है तो मुस्लिम कंट्रीज की फॉरेन मिनिस्टर्स की अलग से हम मीटिंग ऑर्गेनाइज करवाएंगे। उसके बाद सऊदी अरेबिया नाराज हो गया पाकिस्तान से, जो लोन दिया था एक बिलियन डॉलर का वो वापस मांग लिया और क्रेडिट लाइन दी थी ऑयल को परचेज करने के लिए वो भी सस्पेंड कर दी। इसके बाद पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ हैं वो गए सऊदी अरेबिया की यात्रा कर पे ताकि सऊदी अरेबिया से माफ़ी मांगी जा सके, रिश्तों को स्मूदन किया जा सके। लेकिन सऊदी अरेबिया के जो प्रिंस हैं उन्होंने पाकिस्तान के आर्मी चीफ से मिलने से भी इनकार कर दिया।
देखो, पाकिस्तान ने जैसा यूएसए के साथ किया, पाकिस्तान वैसा ही सऊदी अरेबिया, यूएई इन देशों के साथ करना चाहता है। पाकिस्तान ने क्या किया यूएसए के साथ? अच्छी अच्छी बातें बोलता था पाकिस्तान यूएसए को कि हम आपका साथ देंगे, लेकिन अफगानिस्तान में जो लड़ाई हारा यूएसए, मेजर जो कंट्री रिस्पॉन्सिबल है वो पाकिस्तान है, क्योंकि एक तरफ ऊपर से बोलता था पाकिस्तान हम आपकी मदद कर रहे हैं, आप हमारी जमीन यूज कर सकते हैं, लेकिन दूसरी तरफ तालिबान के मिलिटेंट्स को शेल्टर दिया जाता था पाकिस्तान के द्वारा अपनी धरती पर। इवन ओसामा बिन लादेन को भी पाकिस्तान की धरती पर ही मारा गया था। उसी प्रकार से पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया और यूएई इन देशों से एड तो लेना चाहते हैं, मदद तो लेना चाहते हैं, बट उनके जो फैसले हैं, स्टेप्स हैं, उनका समर्थन नहीं करना चाहते। बट देखो, सऊदी अरेबिया और यूएई ये जो देश हैं ये यूएसए नहीं है, ये पाकिस्तान को पहचानते हैं। तो फ्यूचर में जो अलायंस है वो और क्लियरली सामने आएगा। पाकिस्तान के रिश्ते अरब कंट्रीज के साथ खराब हो सकते हैं, फॉर एग्जांपल सऊदी अरेबिया और यूएई के साथ। पाकिस्तान नॉन अरब मुस्लिम अलायंस के साथ ज्यादा दिखेगा। और जैसी इक्वेशन इमर्ज होकर आ रही है उसके अनुसार अब पहले तो इंडिया को बैलेंस करना पड़ता था इसराइल और अरब कंट्रीज के बीच, अब इंडिया को बैलेंस करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी क्योंकि यूएसए भी इसी साइड है। और दूसरी तरफ जो non Muslim non Muslim sorry non Arab Muslim alliance है, जिसमें टर्की, ईरान, पाकिस्तान, मलेशिया ये सब देश हैं, इन्होंने तो देखो इंडिया को काफी क्रिटिसाइज किया है कश्मीर के इश्यू पर, तो डेफिनेटली ये जो देश हैं ये इंडिया के खिलाफ ही हैं और पाकिस्तान की बात बोलेंगे कश्मीर के संदर्भ में। तो इंडिया ज्यादा दिखेगा इस दूसरे अलायंस के पक्ष में, मतलब इसराइल और अरब कंट्रीज का प्लस यूएसए का ये जो अलायंस देखने को मिलेगा, इंडिया का रुझान इस तरफ ज्यादा होगा। चाइना किस तरफ होगा ये देखो देखने वाली बात होगी। चाइना अभी तक तो इंडिया की तर्ज पर ही एक बैलेंस इस्टेब्लिश करने की कोशिश करता था अरब कंट्रीज के बीच और इसराइल के बीच, बट अब चाइना किस तरफ होगा? क्या चाइना बैलेंस इस्टेब्लिश कर सकेगा नॉन अरब मुस्लिम अलायंस के बीच और दूसरी तरफ अरब कंट्रीज के अलायंस के बीच? यह देखने वाली बात होगी। अगर देखो यूएसए समर्थन कर रहा है इसराइल और अरब कंट्रीज का, तो हो सकता है चाइना समर्थन कर दे नॉन अरब मुस्लिम अलायंस का, जिसमें ये सब देश शामिल हैं, पाकिस्तान, टर्की, मलेशिया, ईरान। तो फिर इंडिया भी दूसरे कैंप में होगा। मतलब इस इक्वेशन में भी इंडिया और चाइना दोनों अलग-अलग कैंप्स में होंगे। वर्ल्ड जो है वो देखो और ज्यादा डिवाइड होता जा रहा है धीरे-धीरे। ये वर्ल्ड की पीस और स्टेबिलिटी के लिए सही नहीं है। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया चेंजिंग geopolitics के बारे में।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.